नमस्कार, आपके साथ मैं हूं विद्यानाथ झा और दमदार दस में आपका स्वागत है। देश में जिस तीसरी लहर की अब तक आशंका जताई जा रही थी, उसकी आखिर करीब करीब जो तारीख है वो तय हो गई है। maharashtra की स्टेट टास्क फोर्स के मुताबिक मुंबई समेत पूरे maharashtra में तीसरी लहर की शुरुआत अगले दो से चार हफ्ते में हो जाएगी।
कोरोना की तीसरी लहर जब आएगी तब का तब देखा जाएगा। ऐसी सोच रखने वालों को ब्रिटेन की स्थिति भी देख लेनी चाहिए, जहां पर कोरोना की दूसरी लहर के थमने के चार हफ्ते के भीतर ही तीसरी लहर की शुरुआत हो गई है।
इंडिया को लेकर भी हेल्थ एक्सपर्ट यही मान रहे हैं कि पहली लहर के बाद दूसरी लहर आने में जितना वक्त लगा, शायद तीसरी लहर के लिए लोगों को उतना मौका भी ना मिले। maharashtra से तो तीसरी लहर की संभावित तारीख भी सामने आ चुकी है। maharashtra की कोविड टास्क फोर्स ने चेतावनी दी है कि राज्य में अगले दो से चार हफ्ते के भीतर कोरोना की तीसरी लहर आ सकती है।
maharashtra सरकार में एक हाई लेवल कमेटी की अभी रिसेंटली मीटिंग हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि डेल्टा प्लस नाम का जो वेरिएंट है कोविड का, इसके कारण तीसरी लहर आ सकती है और तीसरी लहर अगर आई तो हो सकता है कि ये दूसरी लहर से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो। तीसरी लहर से बचने के लिए दोनों की जिम्मेदारी है, जनता की भी कि वो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का कड़ाई से पालन करे और सरकार की भी कि कम से कम समय में अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन लगा।